नमस्कार, मैं भाषा और आज पड़ताल दुनिया भर में हम बात करेंगे सबसे पहले अमेरिका की। अमेरिका में बड़े पैमाने पर महिलाओं के अधिकारों पर एक बहुत ज़बरदस्त बहस चली हुई है और जो संकेत मिल रहे हैं, जो चिंताएं जाहिर हो रही हैं, उससे ऐसा लगता है कि महिलाओं के शरीर पर जो उनका हक है उस पर बटमारी करने की तैयारी चल रही है। वहां पर Abortion राइट्स, गर्भपात के अधिकार पर एक बहुत ज़बरदस्त बहस छिड़ी हुई है। वहां के सुप्रीम कोर्ट में मामला चल रहा है और सुप्रीम कोर्ट का जो पूरा का पूरा कंस्ट्रक्शन है, जिस तरह से वहां पे लोग हैं, जो जजेस हैं और जिस तरह से जो खबरें आ रही हैं, उससे ऐसा लगता है कि महिलाओं का जो गर्भपात पर जो अधिकार है उसे छीनने, उसे कम करने की तैयारी चल रही है। और यह बात बहुत अहम इसलिए भी है क्योंकि अमेरिका जो पूरी दुनिया में ह्यूमन राइट्स को लेकर बात करता है, एक दबाव बनाता है और ऐसा बताता है कि जैसे वही सब कुछ निर्धारित करता है, उसके अपने देश में जब महिलाओं के हक की बात आती है, जब नस्लवाद की बात आती है, तो वहां पर वह प्रोएक्टिव एटीट्यूड की बजाय दूसरे ढंग से मामले को टालने की या पीछे घसीटने की कोशिश होती है। इस पर हम बात करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। आप देख रहे हैं प्रबीर की लगातार जो खबरें आ रही हैं, जिस तरह से वहां पे महिलाएं आंदोलन कर रही हैं सड़कों पर कि ये जो गर्भपात का अधिकार है, Abortion राइट्स है, इसको लेकर जिस तरह से घालमेल हो रहा है, ये 2022 में हम बात कर रहे हैं, 2022 में सुप्रीम कोर्ट में जजमेंट चल रहा है, 1973 में इससे पहले आ चुका है आदेश। ये जो पूरा का पूरा घालमेल चल रहा है कि महिलाओं का जो अधिकार है कि मेरा मेरे शरीर पर हक होना चाहिए, मैं त, आ, उस पर इस तरह की जो डिबेट चल रही है, आ, उसके पीछे आ, क्या वजह लगती है आपको?
देखिए, सीधी सी बात है, ये तो एक राइट विंग अटैक है जो कि नस्लवाद हो, औरत हो, दोनों में जाहिर है कि एक राइट विंग अटैक है। तो ये अटैक नई नहीं है, बहुत पुराना है। और अगर देखें तो ये अमेरिका में गर्भपात की या राइट टू वुमेन्स बॉडी जो कहते हैं हमारे शरीर पे हमारी हक होनी चाहिए, जो औरतों की आवाज़ थी, ये बहुत पुरानी संघर्ष है। और सबको लगा था तिहत्तर Roe vs Wade की सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, उससे वो बात ख़त्म हो गया था, लग रहा था। और ये भी है कि इसके बहुत बार इसके इसको लेकर सुप्रीम कोर्ट में दूसरे कोर्टों पे इसको जाने की कोशिश किया गया है और वो सफल नहीं हुआ। सुप्रीम कोर्ट ने ये तो खारिज कर दिया है, तो सुना ही नहीं, कहा कि इसको हम दोबारा नहीं देखेंगे। तो बहुत दिन से सुप्रीम कोर्ट पे ये कोशिश थी, जो इनके कह प्रेसिडेंट्स हैं जिनका हक होता है प्रपोज करना नया मेंबर सुप्रीम कोर्ट में अगर किसी का देहांत हो जाता है। देखिए, सुप्रीम कोर्ट की वहाँ पर कंटिन्यूटी अनिश्चित है।
जी।
तो जब तक आप खुद नहीं छोड़ दे, जिंदा है या खुद छोड़ न दे, तब तक आप सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस बने रहेंगे, ये उनकी संविधान में है।
व्यक्ति जिंदा है या
इसीलिए वो हर एडमिनिस्ट्रेशन उसको बदल नहीं सकता। और क्योंकि सेनेट में हमेशा जो राइट रिपब्लिकन्स की एक बहुमत, ये तो भारी एक संख्या रही है, इसका वजह ये भी है कि वहाँ स्टेट्स का पॉपुलेशन से कोई नाता नहीं है सेनेट की सीट्स की। जैसे विस्कॉन्सिन देखिए और एक स्टेट, वहाँ पाँच लाख की जो दो सीट है और चार चार करोड़ की कैलिफोर्निया की आबादी, उसकी भी दो सीट है। तो सेनेट की जो प्रोपोर्शन है वो इसके फेवर में जाता है छोटे स्टेट्स का, ख़ास तौर से मिड वेस्टर्न जो काफ़ी कंजर्वेटिव है उसके पास जाता है। और जो ओरिजिनली स्लेव ओनिंग स्टेट्स है वहाँ पर अगर देखें तो उनकी बहुमत जो है सेनेट में है। तो इसीलिए नस्लवाद और इन सब जो पुरान प्राचीन पंथी चिंताएं हैं वो वहाँ पर सेनेट पेट्रियार्कल स्ट्रक्चर जो है वो सेनेट में उसकी दबदबा ज़्यादा है।
मतलब बिल्कुल ही पैट्रियार्कल स्ट्रक्चर मतलब बातचीत, हाँ जी,
और जब कांग्रेस, आप सुप्रीम कोर्ट के जज निर्धारित करते, सेनेट की भी राय चाहिए, तो सेनेट के बिना आप पास नहीं हो सकते। इसीलिए इस वक्त सिक्स कंजर्वेटिव जजेस है जो रिपब्लिकन पार्टी की बनाई हुई, तीन है जो डेमोक्रेटिक पार्टी की प्रेसिडेंट के समय पे वहाँ पर पहुँच पाए, और इसीलिए इस वक्त उनकी मेजॉरिटी है। ये पिछले 40 साल की कोशिश, 40-50 साल की कोशिश रहा है कि सुप्रीम कोर्ट के बहुमत जो है हम कंजर्वेटिव बनाए, उसके ज़रिए कांग्रेस में नहीं, सेनेट और हाउस में नहीं, पर सुप्रीम के ज़रिए, कोर्ट के ज़रिए हम फिर जो वोटिंग लॉज है जिसमें जो वाइट्स नहीं है जो उनकी वोटिंग अधिकार छीन ले, अलग-अलग तरीके से, अलग-अलग तरीके से, तो पीपल ऑफ कलर उनकी छीन ले, कुछ को कहे कि जेल में जो इतना दिन रहता उसको नहीं मिलेगा, जो गाड़ी ड्राइविंग लाइसेंस नहीं है उसको वोटिंग राइट नहीं मिलेगा, कह के कि वो आप वोटर ही नहीं है, ऐसी खाम का फ्रॉड वोट करना चाहता है।
हम्म, पीपल ऑफ द कलर, हम्म जी,
बहुत सारे वोटिंग लॉस पास करके धीरे धीरे जो बहुमत है उसको स्वीकार न करके बल्कि नस्लवादी जो शक्तियां हैं उनकी बहुमत तैयार करने की कोशिश है। और यहाँ पर एंटी वुमेन जो इशू है वह क्रिश्चियन राइट की एक बहुत पुरानी ये इशू है, तो उनको संगठित करके धीरे धीरे सुप्रीम कोर्ट में बहुमत कायम करके अब Roe vs Wade जो 50 साल पुरानी जजमेंट है, हाँ इतना पुराना जजमेंट, उसको सरासर नहीं निकाल।
हम्म, 1973 में आया जी, और उसमें सुप्रीम कोर्ट ने और उसमें बहुत साफ साफ कहा था कि महिला का हक है अपने शरीर पर और प्रेगनेंसी पे, और जो बाकी क्लॉज लगाए थे वो अलग थे।
हाँ देखिए, Roe vs Wade का जजमेंट और इस जजमेंट पे क्या आएगा मत समझिए कि ये जजमेंट कहेगा Roe vs Wade गलत था। वो कहेगा संविधान के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट का कोई अधिकार नहीं था ये कहने का, इसीलिए हम Roe vs Wade को गलत साबित समझते हैं और ये स्टेट्स का अधिकार है, जो करना चाहे करेंगे। तो ये स्टेट जब चले जाएंगे, जो कंजर्वेटिव स्टेट्स है उसमें औरतों का इस अधिकार चला जाएगा। स्टेट बाय स्टेट इसकी अब लड़ाई होगी,
फिर हर राज्य में जाके अलग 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 जाके महिलाओं को संघर्ष करना पड़ेगा।
संघर्ष करना पड़ेगा। तो एक बहुत बड़ा धक्का है। पर नस्लवाद और औरतों की जो पेट्रियार्की जो आप जो कह रहे हैं, इसकी जो प्रभाव अमेरिका में है, इसके बाद तो सवाल उठाता है किस हक से अमेरिका को दुनिया को कहता है कि हम दुनिया की जो इंटरनेशनल ऑर्डर है उसका हम निर्धारित करेंगे, रूल्स क्या है उसमें, जिसको कहते हैं rule based international order, rules क्या है वो हम बताएंगे, हम और कुछ उदारवादी देश।
Rule is international
तो वो उदारवादी देश कौन है? जो कि एक्स कॉलोनियल पावर्स है, ये तो सेटलर कॉलोनियलिज्म किए हैं, लोगों को अपने ज़मीन से मार के हटा के बर्बरता के साथ नरसंहार करके जिन्होंने कॉलोनीज कायम किए थे। ये तो जो उन कॉलोनीज जो पुराने जैसे अमेरिका है, कनाडा है, ऑस्ट्रेलिया है, जो लोगों को जेनोसाइड करके वहाँ पर बहुमत पा लिए, ऐसे शक्तियाँ दुनिया में बताएंगे अब क्या सही है क्या गलत है।
जी,
और अमेरिका में खुद नस्लवाद का प्रभाव देख ही चुके हैं,
हमने देखा ही था, अभी सजा ही हुई है जॉर्ज फ्लॉयड मामले में।
फ्लॉयड के जो जिन्होंने कातिल कातलाना हमला जिन्होंने किया था उन पर। तो ये देख सकते हैं कि रेसिस्ट और पेट्रियार्कल शक्तियां अमेरिका में उनकी जड़ बहुत दृढ़ रहा है, गहरा है, और वो इस वक्त लगता है कि वो फिर सत्ता में आने की संभावना रखते हैं।
लेकिन महिलाएं जिस तरह से उतरी हैं अपने अधिकार को बचाने के लिए, और यहाँ पर यह भी दिलचस्प है कि पॉलिटिकल लाइंस पे जहां नस्लवाद में एकजुटता नहीं बनती उसके खिलाफ संघर्ष में, लेकिन इस मामले में क्योंकि ये उनका बुनियादी हक है उनके शरीर पर, तो एक बड़े पैमाने पर मोबिलाइजेशन अभी तो कम से कम अमेरिका में औरतों का दिखाई दे रहा है, और वे Abortion पर जो अपना हक है, गर्भपात का जो अधिकार है, उसे छोड़ने को तैयार नहीं है।
लग तो रहा है कि मिड टर्म जो उनकी इलेक्शंस होती है, जिसमें बहुत सारे सीटों की फैसला होता है, कांग्रेस की फैसला होता है, वहाँ पर हाउस की हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव जिसे कहते हैं उसकी फैसला होता है, उस पर लग नहीं रहा है कि डेमोक्रेटिक पार्टी जीतने वाली है। तो ये मोबिलाइजेशन के बाद भी वोट किसको पड़ेगा? ट्रम्पियन शक्ति रिपब्लिकन के अंदर, रिपब्लिकन पार्टी में ट्रंप इस वक्त हावी है, तो ट्रम्पियन शक्तियां आएगी, ये तो बाइडेन वाले शक्तियां आएगी, ये डिपेंड करता है, बहुत इस पर डिपेंड करता है इकोनॉमी की क्या हालत होगा। और यूक्रेन की जो लड़ाई चल रही है उसको देखते हुए लगता नहीं कि बाइडेन की हालत बहुत अच्छी है, बल्कि बाइडेन की नंबर जो कहते हैं बहुत गिरा हुआ है इस वक्त, और इसका सरासर असर इलेक्शंस पे पड़ने वाला है जो इस साल होगा। तो इसीलिए बहुत खुशखबरी नहीं है कि संघर्ष के औरतें अपनी अधिकार को बचा पाएगी, क्योंकि कांग्रेस अगर उधर शिफ्ट कर जाता है तो रिपब्लिकन्स जो के हाथ में चला जाता है, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स उधर हो जाता है, सेनेट में मोहब्बत इस वक्त डेमोक्रेटिक डेमोक्रेटिक पार्टी की है नहीं, तो बाइडेन एक क्या कहेंगे प्रेसिडेंट, ऐसे प्रेसिडेंट बनेंगे जिनका कोई भी चीज़ हाउस से हाउस से पास ही नहीं कर पाएंगे, तो एक लेम डक प्रेसिडेंट के रूप में वो हो जाएंगे।
जी, आसानी से पारित नहीं होगा, पास पास नहीं होगा।
कुछ चीज़ें कर पाएंगे पर कानून या फाइनेंस ये दोनों चीज़ कुछ भी नहीं कर पाएंगे।
हम्म
इसीलिए लगता नहीं कि एक ऐसा इश्यू होगा कि इलेक्शंस जो होएंगे होएंगे अभी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स में, उसमें इसका बहुत बड़ा असर पड़ेगा कि उसमें डेमोक्रेटिक पार्टी फिर आ जाएगा।
जी, आपने यहाँ जिक्र किया यूक्रेन वाला, आ, उसी आ, पर जो इस समय एनर्जी का जो क्राइसिस पूरी दुनिया में और ख़ास तौर से यूरोप और उसके आसपास के आ, हमारे यहाँ मतलब भारत में जिस तरह से बिजली कटौती हो रही है, कोयला नहीं है, तमाम राज्य सरकारें इतनी बड़े पैमाने पर ट्रेनें रद्द की गई और पूरी दुनिया में जो इसका असर पड़ा है, तो एक ये जो बड़ा Energy Crisis है, तो ऐसा लग रहा है कि जो संघर्ष है वो Energy War में तब्दील होता दिखाई दे रहा है।
हमारे यहाँ भी
दृश्य तो बहुत तेजी से जिस तरह से कीमतें बढ़ रही हैं तमाम देशों में, सैंक्शंस और बाकी सारी चीज़ें, तो ये Energy War तो बड़ा व्यापक होती जा रही है और मुझे लगता है इसकी चपेट से कोई भी देश बचना मुश्किल है।
देखिए, कुछ देश बच जाएंगे, जैसे अमेरिका है वो बच जाएगा इसीलिए कि उनके पास अपना एनर्जी उनके पास है, कोयला भी है उनके पास, तेल भी है, गैस भी है, ठीक है, तो उस हिसाब से वो बच जाएंगे।
गैस भी है,
और एक देश कौन बचेगा? रूस। उसके पास तेल है, गैस है, कोयला है। तो Energy War में इन देशों में इंटरनल क्राइसिस नहीं होने वाला है एनर्जी के वजह से। पर बहुत बड़ा दुनिया है और बहुत जगहों पे इसकी बहुत भारी असर पड़ने वाला है, जिसमें से हम हैं, क्योंकि हम हाँ, हमारे यहाँ 85 परसेंट तक हम जो है अपना तेल इंपोर्ट करते हैं, ठीक है।
हाँ, शुरू ही हो गया। जी।
बहुत सारे ऐसे और मुल्क हैं, और असर तो ख़ास तौर से क्योंकि फर्टिलाइज़र्स की कमी होने की संभावना है, फर्टिलाइज़र्स के लिए भी एनर्जी चाहिए, और रूस और यूक्रेन से बहुत बड़ा हिस्सा वहाँ से आता था फर्टिलाइजर्स की, तो वो भी एक बहुत बड़ा चपेट होने वाला है दुनिया की अर्थनीति पे। पर आपने जो एनर्जी की जो बात कही तो उसका वजह ये है कि पहले बात तो यूरोप को उन्होंने, अमेरिका ने कहा आप उनका गैस जो है कम करो, तो वहाँ पर गैस कम अभी तक हुआ नहीं है। अभी अगले आखिरी स्टेप उन्होंने अभी लिया है कि उन्होंने कहा कि हम छः और नौ महीने के इस साल के अंत तक हम गैस इंपोर्ट्स रशिया से कम कर देंगे या बंद कर, ऑयल इंपोर्ट्स बंद कर देंगे। गैस का भी, भी अवधि नहीं बताया। पर जो रश रूस से जो सैंक्शंस जो लगाए हैं उसका फाइनेंशियल सैंक्शंस के वजह से बहुत सारे मुल्क वहाँ की तेल और गैस खरीद नहीं पा रहे, ख़ास तौर से तेल नहीं खरीद पा रहे हैं, क्योंकि पैसा डॉलर में देना है या यूरोस में देना है या ऑल्टरनेटिव मैकेनिज्म क्या होगा जिसको पैसे दे सकते हैं। टैंकर्स लेना पड़ता है, टैंकर्स का उसको कैसे पैसे देंगे, इन सब लेके एक बड़ा वहाँ पर सवाल खड़ा हुआ है। रूस से फिफ्थ जो सैंक्शंस घोषणा किया था यूरोपियन यूनियन ने थे यूनियन ने कोयले पे था।
जी।
कोयला उन्होंने कहा था कि साल के अंत तक हम एकदम कम कर देंगे, पाँच महीना छः महीना उनका अवधि दिया है, इमीडिएटली नहीं।
हम्म।
और गैस का कहा है कि इस साल के अंत तक वो गैस भी इंपोर्ट्स भी हम बंद कर देंगे,
यानी अभी छह सात महीने और बाकी हैं,
बट धीरे धीरे बंद करेंगे तो कम होने लगेगा। पर सवाल अभी, सॉरी मैं गलती का गलत कहा, तेल, सॉरी मैं उन्होंने यह भी जो रिसेंट सैंक्शन है सिक्स्थ ट्रांच ऑफ सैंक्शंस है, छठा संख्या है सैंक्शंस का, तो उसमें उन्होंने कहा है कि हम आ, तेल जो है वो लेना बंद कर देंगे रूस से।
हम्म।
तो कोयला, तेल और गैस में फाइनेंशियल सैंक्शंस है, गैस ले सकते हैं पर पैसा कैसे देंगे, ये तीन चीज़ यूरोपियन यूनियन ने किया है, जिसके वजह से इस वक्त तेल का दाम बढ़ा है, गैस का दाम उनके लिए बढ़ा है और कोयले के दाम राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे बढ़ा है सबके लिए। तो तेल अभी भी रूस अगर हिंदुस्तान को बेचता है, जो बेच रहा है, तो हम डॉलर्स में नहीं खरीद पा रहे खरीद रहे हैं, हम उसको रूपी रूबल एक्सचेंज करके किसी तरह से हम क्या बेचेंगे ये सब करके हम खरीद रहे हैं।
जी।
तो कैसे ये चीज़ें होगा, ये इस वक्त इस अनिश्चयता का घेरे में है, तो बता नहीं पाएंगे क्या होगा। पर देखिए इसका असर क्या पड़ा है। कोयले का दाम 300 प्रतिशत बढ़ा है अंतर्राष्ट्रीय कीमत कीमत।
अंतर्राष्ट्रीय जी।
गैस का दाम करीब यूरोपियन यूनियन के लिए करीब चार गुना हो चुका है। तेल का दाम इस वक्त पहले साठ पैंसठ डॉलर हुआ करता था, इस वक्त कल की खबर है 110 डॉलर हुआ है अंतर्राष्ट्रीय मार्केट में। तो ये जो हो रहा है एनर्जी पे एक बहुत बड़ा संकट पैदा हो रहा है।
और इससे सारी चीजें प्रभावित हैं, सारे सेक्टर्स में प्रोडक्शन।
नीम है, उत्पादन का नीम है एनर्जी, तो वो अगर इस इस, इसके गिरफ्त में आता है, संकट के गिरफ्त में आता है।
जी। जी।
ये तो एनर्जी मिलेगा नहीं, अगर मिलेगा तो महंगा होगा।
हम्म। हम्म।
दोनों अर्थनीति के लिए अच्छा नहीं, उत्पादन के लिए अच्छा नहीं है। और यूरोपियन यूनियन ख़ास तौर से, क्योंकि बहुत बड़ा उत्पादनकारी देश है, उत्पादन से काफ़ी ज़्यादा है और इसीलिए एनर्जी की खपत भी वहाँ पर काफ़ी होती है, तो वो एक बहुत बड़ा संकट में है उनकी अर्थनीति और जापान की, दोनों की संकट में है कि उन्होंने भी सैंक्शंस घोषणा कर चुके हैं। तो अब देख लीजिए कि यूरो का कीमत जो है वो गिरा है।
जी।
अर्थनीतिक आर्थिक संकट में उनकी गिरावट जो है, यूरो करेंसी जो डॉलर से महंगा था, वो उसका करीब 10% उसका नुकसान हुआ है और इस वक्त डॉलर के बराबर आ गया है।
हम्म, महंगा था। हम्म।
तो एक तो ये है, येन, येन भी बहुत तेज़ी से गिरा है। दोनों देश इसीलिए कि सैंक्शन तो लगा रहे हैं, पर उनके पास ऊर्जा के लिए उनके पास भरपाई का कोई क्षमता नहीं है, जरिया नहीं है।
उसकी भरपाई करने का जरिया नहीं है उनके पास।
तो अमेरिका के लिए अच्छा है कि अमेरिका भी तेल और गैस उत्पादन करता है, वो भी बेचता है, तो उनके लिए अच्छा है। ओपेक देश उनके लिए भी अच्छा है, पर उत्पादन बढ़ाने की क्षमता इतना नहीं है कि रूस की जो उत्पादन है वो अगर मार्केट से चला जाता है तो उसकी भरपाई कर पाएंगे। इसीलिए जो क्राइसिस है, इसलिए देख रहे हैं कि गैस और तेल दोनों के दाम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे काफ़ी बढ़ रहा है। तो ये देखते हुए जो दुनिया की जो अर्थनीतिवाद है वो कह रहे हैं, अर्थशास्त्रीय जो भी बुजुर्ग लोग हैं वो कह रहे हैं कि हम स्टैग्नेशन एक और होगा, उत्पादन नहीं होगा, क्योंकि उत्पादन करने के लिए ऊर्जा चाहिए, और उसके साथ साथ इन्फ्लेशन होगा, दाम भी चीज़ों की बढ़ेगी, क्योंकि जो भी ऊर्जा इस्तेमाल करेंगे उसका दाम बहुत बढ़ जाएगा और उसके ऊपर सबका असर पड़ेगा।
हम्म।
और ख़ास तौर से जो फूड इंपोर्ट करते हैं उनके लिए एक बहुत बड़ा संकट पैदा होगा, फर्टिलाइजर्स और फूड ग्रेन्स का भी, फूड ग्रेन्स का भी।
फर्टिलाइजर्स और बाकी सारी चीज़ें, फूड ग्रेन्स का भी।
और ये ख़ास तौर से अफ्रीका हो, नॉर्दर्न अफ्रीका जहाँ पर अरब देश, इन जगहों पे इसका असर काफ़ी पड़ने वाला है। तो दुनिया की हालत अच्छी नहीं है और इसीलिए शांति दुनिया के लिए चाहिए। यूक्रेन मसाला मसला कैसे हल किया जाए इसकी कोशिश होनी चाहिए। पर दुख की बात ये तो यह है कि इसके कोई पहलकदमी, चाहे वो यूनाइटेड नेशंस के सेक्रेटरी जनरल हो, चाहे हिंदुस्तान और भी जो नॉन अलाइंड जो हम कहते थे उन देशों की तरफ से कोई पहलकदमी नहीं है।
हम्म। हम्म। क्योंकि जी।
और यूरोपियन यूनियन और अमेरिका तो इस वक्त युद्ध की डंका बजाते हुए घूम रहे हैं।
हाँ, और सब यही बता रहे हैं कि रूस को समझाना चाहिए, पुतिन से वार्ता होनी चाहिए, पुतिन को पैर पीछे खींचने के लिए मजबूर किया जाना चाहिए, सारे की तरफ।
नहीं नहीं नहीं, ये कह रहे हैं पुतिन को बदलना है, उनको प्रेसिडेंटशिप से उनको निकाल, बाइडेन का साफ बयान रहा है कि ऐसे आदमी को सत्ता में रहने का अधिकार नहीं होनी चाहिए।
हम्म। निकाल साफ स्टेटमेंट। हाँ।
और हमारा मकसद है, वो भी अमेरिकन जो नुमाइंदे हैं, लीडर्स है, वो कह चुके हैं, हमारा मकसद ये है कि रूस को कमज़ोर करे।
जी।
और इसके लिए मैं कह रहा हूँ, इसीलिए यूक्रेन वार, यूक्रेन में शांति उनको नहीं चाहिए, यूक्रेन में और भी जंग चाहिए। और कितने साल तक जंग चाहिए, कितने दिन तक जंग चाहिए, वो अलग बात है, क्योंकि यूक्रेन जिस रास्ते से जा रहा है, यूक्रेन पूरी डिस्ट्रक्शन ध्वंस के रास्ते पे है इस वक्त।
जी। जी।
तो
और जिसका असर आ, सिर्फ यूक्रेन पे नहीं हमें दिखाई दे रहा है, जो नक्शे में भी दिखाई दे रहा है कि दुनिया के तकरीबन सारे देश जो अहम देश हैं सब उसकी गिरफ्त में है।
अच्छा, अच्छी बात आपने कहा, मैप देख लीजिए, यूक्रेन का जो सबसे बड़ी उत्पादन दुनिया में जो वो बेचते हैं दूसरों को, वो फूड ग्रेन्स है, व्हीट के एक बहुत बड़ा उत्पादनकारी देश है यूक्रेन, और कोयला, दोनों जो है यूक्रेन में काफ़ी बड़े पैमाने पे है। और फॉस्फेटिक फॉस्फेटिक फर्टिलाइज़र्स, उसकी उस फर्टिलाइज़र्स के उत्पादन भी यूक्रेन में एक बहुत बड़ा उसका एक्सपोर्ट होता है यूक्रेन से। तो ये ये चीज़ है ख़ास तौर से आपकी फूड ग्रेन्स और फर्टिलाइज़र्स दोनों अगर यूक्रेन इससे हट जाता है तो दुनिया के लिए एक बहुत बड़ा धक्का होगा, क्योंकि खाना तो सबको है ना, उसके बिना तो जल चल नहीं सकता।
जी। जी। हम्म।
और आज के तारीख पे ऊर्जा भी चाहिए लोगों को, ये भी है।
हम्म।
और रूस को अगर काट दिया आपने तो ऊर्जा कहाँ से उसकी भरपाई होगी, ये भी सवाल है।
जी।
तो खाने, फर्टिलाइज़र्स, फूड ग्रेन्स और ऊर्जा, ये बुनियादी चीज़ है देश दुनिया के लिए। और यूक्रेन के यंग जंग जो है उसको रूस के कमज़ोर करने के लिए चलाने की जगह इसको कैसे शांति के रास्ते पे लाया जाए, इसकी कोशिश होनी चाहिए सबके तरफ से।
जी। ज़रूर। तो एक बात बहुत साफ है कि दुनिया दूसरे ढंग से एक संकट में, गहरे संकट में फंस रही है। तमाम अर्थव्यवस्थाएं उस गहरे संकट में फंसी हुई हैं या फंसने की प्रक्रिया में हैं। ऐसे में एक ऐसे शख्स को याद करना बहुत ज़रूरी है जिनका आज जन्मदिन है, कार्ल मार्क्स, जिन्होंने दुनिया को बदलने का एक नज़रिया दिया था। उनकी कुछ पंक्तियों से जो एक ऐसी कविता जो बर्लिन के साहित्यिक पत्रिका में 1841 में प्रकाशित हुई थी, जिसका अनुवाद विश्वजीत सेन ने किया, उसकी कुछ पंक्तियां आपके सामने रखकर मैं आज का कार्यक्रम समाप्त करूंगी। मेरी आत्मा जिस बात की गिरफ्त में आ चुकी है उसके रहते मैं कभी शांत नहीं बैठ सकता, कभी भी चीज़ों को सामान्य ढंग से नहीं ले सकता। मुझे आगे बढ़ते रहना है बिना विराम के। अतः आओ हम सब सारा दांव लगा दें, न आराम करें, न थकान को तरजीह दें, न रहें गमगीन खामोशी के आगोश में, न होने दे बुद्धि को मंद, बिना गति की इच्छा के, बगैर चाहत के, बुदबुदाता हुआ अंतर चिंतन में नहीं, न दर्द के हल के नीचे दबें, ताकि हम में बची रहें इच्छाएं, बचे रहें स्वप्न, बची रहे कार्रवाई, भले ही वे अपूर्ण ही क्यों ना हों। दुनिया को बचाने और अमन कायम करने दुनिया में बराबरी और इंसाफ की लड़ाई के लिए जितनी भी आवाज़ें हैं शायद इसी स्वर में बोलना चाह रही हैं। शुक्रिया।